मैं डॉक्टर रामिन कुश्वा आप देख रहें,icable Element, Many Treatments यह वीडियो का आप थमदल में आप देख रहे होगे यह वीडियो डेडिकेटेट है नरिंदर for म there जी और वो हमारे तमाम वाईस दविंग आर्टिस्ट जो अलग-अलग करेक्टर्स के आवाजे निकालने में वो माहिर हैं, यहीं उनका प्रोफेसन है, इसमें हमारे एक फ्रेंड है, डॉक्टर मयूर व्यास, जो प्रोफेसर भी है, और रजनी कांद की वैस, हिंदी वैस है, वो आवास देते हैं, आपको इतने भी रजनी कांद क हिंदी मूवी देखेंगे, इसमें मयूर व्यास के आवाज है, डॉक्टर मयूर व्यास, हमारे अच्छे फ्रेंड भी है, दूसरा मुझे दो जुलाई को वैस संसद में नरंद्र मुझी का भासन सुन रहा था, उसमें बैक्ग्राउंड से बहुत ज़ाड़ा आवाजे आ लाजे, भी अच्छ बहुत सूर्ड करता था और मुधी छिलार लाकशी के बात कर रहे थे, बोल जोर जोर से बोल रहे था, बीच पे उन्हों ने किसी को मंद्ध बुद्धी किसको बोला है, तो मैं ध्यान से जब सुना मंद, बुद्धी नहीं, वो वालक बुद्धी किसी को बोल रहे थे बीच में पाली भी पी रहे थे बूल भी रहे थे आप ये वीडियो देखिए कर अगनी वीर को लेकर सदन में जूत बोला गया कल यहां वर्पूर असक्त बोला गया यह एमस पी नहीं दिया जा रहा लोग चीख रहे हैं चिला रहे हैं जो उचा रहे हैं कि मोदी जी नहीं बोले मुझे में लगा कि साथ उस समय के बाद यह लोग चुप हो जाएंगे लेकिन वो चुप नहीं हुए यह भासन मोदी जी ने 2 गंटा 17 मिनट दिया तो मेरे दिवाग में आया विचार कि इस तरह के लोगों के लिए कुछ रेडिकेशन कुछ बनाया जाएं कि अभी उनको पांच साल और इसी पीच पे बात करनी है इसी महौल में बात करनी है तो गले में तो तकलीफ होगी फिर हमारे जो डबिंग आस्टिस्त हैं मैंने एक वीडियो देखा दम मोटर मौथ पर सोनल कौसल जी है जो कार्टून के बहुत सारे आवाजे निकालती है अगल बिहाइंड मेनी वैस तो उन्होंने अपने वीडियो में बताया था कि वह इतना ज्यादा डबिंग की कि उनका गला बैट गया गला इंफलेम हो गया डॉक्ट प्राणयाम का अगर अर्थ देखेंगे तो एक ब्रेव बिनिंग जस्टर होता है उसको बोलते है अलग अलग सब्दों में अगर इसको आवाजे निकालता है दूसरा आम बोल चाल की भासना में एक विसेस प्रकार की ध्वरी निकालता है तो नौमली जब हम प्राणयाम कर रहे होता है तो अपने नुस्टल को बंद करते हैं यह प्रकार के कि अल करते हैं और लेकिन हो वह यह प्राणयाम करते हैं तो प्रणयाक में हो तो अछोज़न अरियर को समझ में थ expectancy है उच्वश्य प्राणयाम जितने हमारे सिंगर भाई है बेर है फ्रेंड और डबिंग आर्टिस्ट है अलग-अलग आवाजे निकालते हैं मोधीजे से लोग भासन देने वाले लोग हैं चिल्दाने वाले चीखने वाले लोग हैं उनको गले का बड़ा ख्याल रखना पड़ता है इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि इसके साथ मेडिसिन भी क्या देंगे आप अपने गले को ध्यान देखने के लिए ताकि आपको एंटिवेटिक निखाना पड़े दिरे फिरेंट नॉर्मल जो थ्रोट होता है वो कुछ इस तरह से दिखता है खुला हुआ है जब बोल रहे हैं तो खुला है सांध बैटे हैं दूबंध है दूसरा जब आप इनफ्लेम होता है तो वो कि इस तरह से दिखता है बहुत सौफ्ट औरगन है गले में होता है इसका अगर ख्याल ना किया जाए तो इनफ्लेम हो जाता है देखिए एकदम शूजाववा दिख रहे आपको ये आपको साथ नहीं हो आप पर मजबूत रहे श्टॉंग र बैठे पदमासन्न बैठे इस पाइन को लेक्ट रखें आपका इग्यान मुद्रा में आपको खात रखें और धीरी अब मैं आपको बता रहा हूं उसको ध्यान से देखें आप नॉर्मली स्वास लेते हैं तो स्वास लेने की चोड़ने की आवाज नाक से आती इदर से यहां यहां फ्रिक्षन होता है आवाज की एअर की और आवादी आवज देखें यहां से यहां फ्रिक्शन हो रहा है इसी फ्रिक्षन को आपको फोर्ट में अनुभव करना है देख्ञें इए होड़ करना है वान टू त्री फोर एक्जेल भी सेम फ्रिक्शन के साथ जब आप इन्हेल करेंगे तो थ्रोट में आपको ठंडग कान होगा इसका मतलब आप सही कर रहे हैं दिर दिर या भ्यास करते करते हैं आपको ध्रुनी निकालनी है एक विसेयस परकार की ध्रुनी जैसाब मैंने बताया अर्थ होता है विसेयस परकार की ध्रुनी देखें लूट वाइन टू थ्री फॉर यह अंदर से आवाज वुकल काट पर फ्रिक्शन करते हो बाहर आ रहे हैं तो यह वर्ड मेंकिंग नहीं करें वर्ड मेंकिंग के लिए स्वास बाहर से अंदर लेते हैं इसको ध्यांसा समझें पहला स्वास करी करीए पुरा लूट बुल लूँ से टीलेशी झाल झाल प्राण तो हमसा पेट को साफ रखना है लंग्स को मजबूत रखना है तो पेट के वाईउ को शुद्ध करने के लिए कपालबाती करना है कपालबाती का नाम सब्सक्राइब सुना हुआ है कपालबाती कैसे करते एक पर आप देख लीजिए जो हवा आपके लंग्स में है इसको सुद्धी के लिए आपको करना है भर्ष तरीक है इनेट स्रोली एंग्जेल लिटील बिट फोर्स देखिए इसमें सिर्फ लंग्स इंपाल हुआ तमक का कोई काम नहीं देखिए लंग्स ब्रीदिग अपने घर में आप हुमपिति का दो मेडिसिन रखिए जस्टिसिया मदर टिंचर और ग्रिंडेलिया मदर टिंचर अलग अलग रखिए या इसको मिक्स करके रखिए आपको लगता है कि आपका थ्रोट का इस्तेमल अब ज्यादा हो रहा है तो आप सुब ग्रिंडेलिया मदर टिंचर का और दस ड्रॉप जस्टिसिया मदर टिंचर का मिक्स करिए और सुबह सामा पलीजिए उसको आपको गले में कोई तकलीफ नहीं होगी आपका लंग से भी अच्छा होगा गला भी अच्छा रहेगा आपकी आवाज बैठेगी नहीं और आप काम ढीक से कर पाएंगे अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो अपने जो भी इस तरह के सिंगर्स हैं डबिंग आर्टिस्ट हैं उनको आप सेयर करें और वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को अन तक देखने के लिए आप सभी का धन अन्यवाद थेंक यू और ग्रीस यौल